नमस्कार, जय हिंद, जय Bharat and welcome to Def Talk. This is Aadi Achint. पिछले कुछ दिनों में हम एक चीज देख रहे हैं कि भाई ट्रेन के सैबोटाजेस होते थे पहले, अब ट्रेन से वो सैबोटाजेस हो चुके हैं एयरलाइंस के ऊपर। ये क्या हो रहा है, what is this whole series of incidents, इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। कल के दिन में, कल परसों के दिन में 20 से ज्यादा फ्लाइट्स को थ्रेट मिल चुका है और टोटल अभी तक 70 से ज्यादा फ्लाइट्स, इंडियन फ्लाइट्स को थ्रेट मिल चुका है कि साहब आपके फ्लाइट के अंदर बॉम्ब है, आपके अंदर ये है, वो है, और काफी सारे इंटरनेशनल इंसिडेंट्स इसके ऊपर जनरेट हो रहे हैं। एक में आपको पता ही है कि भाई एक शिकागो जा रही थी फ्लाइट, उसको कनाडा में लैंड करना पड़ा। एक सिंगापुर के फाइटर एयरक्राफ्ट लॉन्च होने पड़े, उसको एक आइसोलेट करके लैंड होना पड़ा सिंगापुर के पास। तो ये एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग और बड़ी ही डेंजरस ही एक सिनेरियो बाहर निकल रहा है, जिसके बारे में मुझे आपसे थोड़ी सी बात करनी थी। देखिए, ये जो ऐसी ऐसी थ्रेट्स ये जो इंडियन एयरलाइंस के साथ आ रही हैं, this actually have major financial repercussions to the airlines. क्योंकि देखिए क्या होता है, जब भी एक कोई थ्रेट आती है तो उसको कहीं अपनी डेजिग्नेटेड एयरफील्ड की बजाय, डेजिग्नेटेड डेस्टिनेशन की बजाय कहीं और जाके लैंड करना पड़ता है। उसके बाद पैसेंजर्स उतारने पड़ते हैं, उसके बाद पूरा वो जहाज चेक होता है, उसके बाद दोबारा से वो रीलोड होगा, उसके बाद ये होगा, रिफ्यूल होगा, उसके बाद दोबारा जाएगा। It basically results in losses of crores of rupees when something like this happens. एक पैटर्न है इस चीजों के बारे में, एक ये जो मैसेजेस हैं इन, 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 इनके ये जिस तरह से आ रहे हैं उनके पीछे एक पैटर्न है। और ये जो एक पैटर्न दिखता है कि भाई ये जो थ्रेट्स आते हैं सोशल मीडिया अकाउंट्स की तरफ और थ्रू अ फोन कॉल, और <clears throat> कहीं ना कहीं से क्या होता है कि एक सोशल मीडिया अकाउंट की तरफ से एक मैसेज जाता है, उसके बाद बहुत सारे सडनली थ्रेट्स आने शुरू हो जाते हैं। So there is there is certain pattern which is been observed by intelligence agency, जिन्होंने इसके बारे में रिपोर्ट कराया कि भाई हमको कुछ एक पैटर्न दिखता है इसके अंदर से इमर्ज होता हुआ। अगर उनको एक पैटर्न दिखता है तो इसका मतलब यह है कि इन्वेस्टिगेशन अच्छी चल रही है, काउंटर टेररिज्म और काउंटर एक्टिविटीज जो है आपकी, उनको, उनके ऊपर आपको कुछ ना कुछ इनपुट्स बहुत जल्दी मिलेंगे। ये भी बताया गया है कि वीपीएन्स को यूज किया जा रहा है ताकि ये जो मैसेजेस और ये जो फ्लाइट के थ्रेट्स और ये सब चीजें आ रही हैं उनको ट्रेस बैक करना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा। और कहीं ना कहीं पता चला है कि कहीं लो, लोकेशंस जो हैं सोर्सेज की, उनके ऊपर भी काफी सारी ट्रेसिंग चल रही है इस टाइम पे, और एक दो के तो लोकेशंस वेस्टर्न कंट्रीज में कुछ सिटीज के अंदर भी पाए गए हैं। देखिए, ये एक पार्ट लगता है एक लार्जर एक एक कॉन्स्पिरेसी का, जहां पर एक बर्डन आपकी सिक्योरिटी एजेंसीज पे इंक्रीज करने की बात की जा रही है, और काफी हद तक एक चैटर है एंटी इंडिया सर्कल्स के अंदर to issue bomb threats to basically unsettle the aviation sector. और जिस तरह से अगर ये होता है तो आपकी सिक्योरिटी एजेंसी पे आपको, जैसे मैंने बताया कि एक एक्सटेंशन हो जाती है, उनका उनका रोल बढ़ जाता है, उनको एक्स्ट्रा इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ती है जो नॉर्मल टाइम्स में आपको करनी ना पड़े। <clears throat> ये जो चीजें हैं these are not normal situations, क्योंकि देखिए थोड़े बहुत इधर उधर डेंजरस इंसिडेंट्स होते हैं, लेकिन these situations which are emerging out of these, ये जो बॉम्ब थ्रेट्स और ये सब चीजें जो आ रही हैं, ये these are not normal.
सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से भैया डिस्कशंस अभी चल रही हैं। मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की तरफ से कल एक स्टेटमेंट आया कि भैया परपेट्रेटर्स जो हैं इनको पहले तो नो फ्लाई लिस्ट में डालेंगे, यहाँ तक की बात चल रही है कि साहब इनके ऊपर एनएसए लगाया जाए और टेररिस्ट एक्टिविटीज के ऊपर जिस तरह से कार्रवाई की जाती है उसी तरह की कार्रवाई इन लोगों के ऊपर की जाए। प्लस इनके ऊपर काफी सारे और यू नो क्रैकडाउन, इनकी पीठे तोड़ने का काम के बारे में काफी सारी चीजों के बारे में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने कल एक स्टेटमेंट भी दिया। और देखिए मिनिस्ट्री ने ये भी बोला कि साहब किस तरह से लेजिस्लेटिव अमेंडमेंट भी किया जाए ताकि एक लॉ बनाया जाए इसके ऊपर, ताकि कोई ऐसा अगर कुछ करे तो उसके ऊपर क्रैकडाउन करना करने के लिए आपको इधर उधर भागना ना पड़े। You got the law ready, उसको जाके आप अप्लाई करिए, सीधा सीधा उनकी पीठें तोड़िए, जो भी ट्रीटमेंट वीटमेंट जब करना है वो आप करिए। कल के दिन में bureau of civil aviation security BCAS जिसको बोलते हैं, had a meeting with a lot of the domestic airlines के जितने सीईओज हैं उनके साथ मीटिंग हुई, उनके साथ ये पूरी चीज डिस्कस हुई और किस तरह से आगे जाना है उसका एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर और एक प्लान बन के अब तैयार हो चुका है। जैसे मैंने आपको बताया 70 flights operated by Indian carriers have gotten bomb threats, over 70 flights, ठीक है, all of which by the way have turned out to be false. इस पे ऑब्वियसली ऑनलाइन क्रैकडाउन तो चल ही रहा है और कहीं ना कहीं 10 से 12 सोशल मीडिया हैंडल्स को बैन किया गया है, they been suspended, blocked and investigations उनके ऊपर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं। एक जो बॉम्ब होक्स ऐसा कॉल आता है ये किसी एयरलाइन को 2 से 3 करोड़ रुपए का घाटा देता है और इसका कॉस्ट धीरे धीरे करके बढ़ता रहेगा, क्योंकि एयरलाइंस का क्या होगा, एक जो इंश्योरेंस होती है उसके ऊपर भी आपके ये रेट्स बढ़ने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि सो ओवरऑल जो एक एयरलाइंस का कॉस्ट है to actually operate and maintain their fleets will become much much more heavy. तो गाइस मैं आपको बोलूं ये तो एक टेररिज्म की तरफ तो है ही है, but this is also economic terrorism, जिसके बारे में मोदी साहब ने बड़ा क्लियरली बोला था कि एक इंटरनेशनल कंस्पिरेसी है भारत की इकोनॉमी पे टारगेट करने के लिए, भारत की स्टेबिलिटी, भारत की सॉवरेनिटी पे टारगेट करने के लिए। हमने जैसे थोड़ा टाइम पहले देख, देखा था और मैं काफी टाइम से बोल रहा था, ये जो जितने भी ट्रेन एक्सीडेंट्स होते हैं, अभी जैसे मैसूर दरभंगा का जो एक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ है वहां पर भी सैबोटाज का कुछ एंगल निकल रहा है। एंड कहीं ना कहीं मैं बहुत टाइम से बोल रहा हूँ कि एक क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बिल, अब हमारे प्रोग्राम में मैंने भी बोल बात करी है, पथिकृत जी ने भी बात करी है कि एक क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का एक लॉ बन के बाहर निकलना चाहिए ताकि इसको टैकल करने में जो रिसोर्सेज डालनी है वो डाली जाए और उसके बाद जो पकड़े जाते हैं उनको किस तरह से ट्रीटमेंट देना है उसके बारे में भी पूरा पूरा एक स्ट्रक्चर रेडी होना चाहिए, जिसका काम ऑलरेडी शुरू हो चुका है। डैमेज बहुत ज्यादा होता है एयरलाइंस को। देखिए इसके अंदर अनस्केड्यूल्ड लैंडिंग के कॉस्ट होता है, पैसेंजर अकोमोडेशन के कॉस्ट होते हैं, एयरक्राफ्ट ग्राउंडिंग के कॉस्ट होते हैं, क्रू रिप्लेसमेंट्स के कॉस्ट होते हैं, फ्यूलिंग, रिफ्यूलिंग, इन, इनके कॉस्ट होते हैं। अगर आपकी फ्लाइट अभी टेक ऑफ करी है उसके अंदर फुल फ्यूल रहता है और उसके बाद उसके अंदर बॉम्ब होक्स आता है, तो अगर उसको वापस उसी जगह में लैंड करना है तो उसको वहां घूम के पूरा अपना एयरक्राफ्ट का फ्यूल को डंप करके तभी जाके नीचे आना आके लैंड करना पड़ता है, because heavy aircraft can not land, accident हो जाएगा आपका। सो सेफ्टी के लिए जो चीजें, जो, जो प्रिकॉशंस आपकी होती हैं उसका कॉस्ट आपका धीरे धीरे करके बढ़ता रहेगा।
देखिए, ये पीक सीजन है अभी, ऑब्वियसली फेस्टिवल सीजन चल रहा है, दिवाली दशहरा का टाइम है <clears throat> एंड उसके अंदर हम ये चीज देख रहे हैं कि these threats have actually gone up. And देखिए, कोई भी बड़ी एयरलाइन ने अभी तक कोई भी कमेंट नहीं करा है because most of these, actually all of these threats have turned out to be fake. तो कोई स्केयर बनाने की कोई जरूरत नहीं है। This is basically a conspiracy that is being hatched. एक पता चला छत्तीसगढ़ में एक सत्रह साल के बंदे को उठाया गया जो बेसिकली एक्स प्लेटफॉर्म के ऊपर, ट्विटर के ऊपर आके बड़े बड़े जबरदस्त threat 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 issue कर रहा था सबको। पता चला कि इसका कोई एक, एक रिवेंज का कुछ गेम था पच्चीस साल के अपने बिजनेस पार्टनर के ऊपर, कोई फाइनेंशियल डिस्प्यूट था, कोई सेक्सुअल मिसकंडक्ट की कोई प्रॉब्लम थी, कुछ हैरेसमेंट की प्रॉब्लम थी, उसके ऊपर बदला लेने के चक्कर में इसने उसका अकाउंट हैक करके वहां पर ए, उसके अकाउंट से ये थ्रेट कॉल देने शुरू कर दिए। उनको तो, उसको तो अरेस्ट कर चुके हैं और ये तो अब देखिए इसी एंगल में निकलता है। लेकिन काफी सारे और भी एंगल्स हो सकते हैं इसके अंदर। और भी एंगल्स क्या है, देखिए अब ये थोड़ा सा इसको जरा पिक्चर में डालिए कि ये जो थ्रेट्स हैं ये बाहर कब निकले, as soon as the Canada angle blew up. जैसे ही कनाडा का ये जो डिस्प्यूट है भारत और कनाडा के बीच में जो ये, ये खड़ा हुआ है, वैसे ही इमीडिएटली ये थ्रेट कॉल्स आने शुरू हो जाते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बताऊं किस तरह से पन्नू ने बड़ी क्लियरली इंडियन एयरलाइंस को थ्रेट दिया था, इंडियन एयर इंडिया को तो बड़ा क्लियरली थ्रेट दिया था कि भाई मैं इसको उड़ाऊंगा, मैं बॉम्ब करूंगा, मैं ये करूंगा, मैं इसको हाईजैक करूंगा, मैं इसको टारगेट करूंगा, मैं इसको आसमान से उड़ा के रखूंगा। तो ये चीज तो ऑब्वियसली कनेडियन सिख मिलिटेंट्स की तरफ से, कनेडियन सिख टेररिस्ट की तरफ से ये चीजें काफी टाइम से आ रही हैं। कुछ रिपोर्ट जैसे मैंने आपको बताया इंटेलिजेंस एजेंसीज काम कर रही हैं जिसके अंदर आईपी एड्रेसेस मिले हैं यूके के, जर्मनी के और कनाडा के, एंड कहीं ना कहीं इसके ऊपर अभी ऑब्वियसली धीरे धीरे करके क्रैकडाउन होना शुरू होगा। पन्नू मैंने आपको बोला कि काफी टाइम से ऐसे ऐसे थ्रेट्स दे रहा है, so obviously this is not a basic basic sort of a threat कि भाई इधर से उधर से कुछ कुछ छोटी मोटी चीजें हो रही हैं। This is a pretty planned affair कि आपकी इकोनॉमी के ऊपर एक हद तक, काफी हद तक अटैक करने की पूरी कोशिश की जा रही है। आपको ये याद होगा थोड़े टाइम पहले अडानी के ऊपर काफी तरह से अटैक हो रहा था और आपकी इकोनॉमी को डाउन करने की कोशिश की गई थी। ये एक अलग एंगल अभी निकल के आएगा कि आपकी इकोनॉमी के ऊपर किस तरह से अटैक अभी चल रहे हैं। सैमसंग के प्लांट के बारे में आप सबको पता है, दो तीन हफ्ते तक वहां पर स्ट्राइक रही और इससे काफी एक गड़बड़ होती है। और चाइनीज की तरफ से भी आईफोन के ऊपर भी बड़े-बड़े आर्टिकल लेके जा रहे हैं कि किस तरह भारत इस चीज को आगे नहीं लेके जाता। तो यहाँ पर एक ही चीज निकलता है, जो साइनो वहाबी लेफ्टिस्ट अलायंस है ये वापस जुड़ गई है और अपना काम भारत को डिस्टेबलाइज करने के लिए और भारत के ऊपर एक कॉस्ट डालने के लिए काम कर रही है। यहाँ पर गवर्नमेंट को बहुत ही सतर्क रहना पड़ेगा, बहुत ही एकदम फोकस रहना पड़ेगा ताकि इस तरह की जो भी थ्रेट्स हैं इनको मिटिगेट किया जाए। और जैसी ये एयरलाइंस का थ्रेट शुरू होता है, आपने देखा कि ट्रेन सैबोटाजेस एकदम खत्म हो जाते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जैसी ट्रेन सैबोटाजेस हो रहे थे उसके ऊपर एक्शंस हुए, सीसीटीवी कैमरास लगे, काफी हद तक मॉनिटरिंग शुरू हो चुकी है, पेट्रोलिंग शुरू हो चुकी है, काफी ये चीजें हो रही है और कई लोगों को पकड़ के उनकी सुताई भी हुई है, तो ऑब्वियसली एक डेटरेंस क्रिएट होता है। ऐसे ही कोई एक्शन आपको करना पड़ेगा, but the problem is that some of these bomb threats are actually originating from abroad. इसके डिटेल्स आपको निकालने पड़ेंगे। You will have to file cases and extradition treaties के हिसाब से आपको ये एक्सट्रेडिशन ट्रीटी के हिसाब से आपको एक्सट्रेडिशन के लिए मांगना पड़ेगा for investigation and for punishment. ये चीज आपको करनी पड़ेगी। ये आपके हाथ में एक जो क्राइसिस है उसके अंदर एक अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है कि वेस्ट को अभी किस तरह से प्रेशर में डाला जाए। I hope that the government of India takes this opportunity और इसको पूरी तरह से फर्स्ट तो इन्वेस्टिगेट करें और इस अपॉर्चुनिटी को आगे लेके जाके प्रॉपर तरह से जिस तरह से जिस भी कंट्री के ऊपर प्रेशर डाल के उनके जो भी सिटीजन ये चीजें कर रहे हैं उनको अगर सीधा करना है, उसका अपॉर्चुनिटी हमको बिल्कुल यूज नहीं करना चाहिए। डेंजरस सिनेरियो गाइस, इसके ऊपर नजर रहेगी, लेकिन अभी, अभी तक के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this with your friends and families. आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर PayPal या फिर सुपर स्टिकर, सुपर चैट्स। आज दोपहर में भी मैं थोड़ी बात करूंगा कि भाई भारत का जो गेम है वेस्ट के साथ बेसिकली अब बैठा है एक्सपोजर्स करने के ऊपर, वेस्ट की असलियत उनको दिखाने के ऊपर। उसी थोड़े नैरेटिव में मैं आपके साथ कुछ चीजें दिखाऊंगा जो आपको करेंगी शॉक, तो जरूर देखिएगा वो शो को सवा तीन बजे। तब तक जय हिंद, जय भारत।